दोस्तों आप सभी ZTV का पॉपलर सीरियल कुंडली भागय तो जरूर देखते होंगे जो की दर्शकों का फेवरिट बना हुआ है और इसका श्रेल जाता है इस सीरियल में नजर आने वाले दमदार कलाकारों को जिन्होंने अपनी किरदारों को इतनी बखुबी तरीके से पर क्या आप इनके रियल लाइफ पार्टनर के बारे में जानते हैं जिनसे बेहत प्यार करते हैं और जो इनी की तरह काफी फेमस भी हैं अगर नहीं तो फिक्र ना करें आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको सीरियल कुमकुम भागय के टॉप 5 कलाकारों के रियल पार्टनर से इस लिस्ट में पर नाम आता है अभिनित्री पूजा बैनर जी का जो में रियाी का करदा निबा रही है बस ऐसे ही दोनों एक दूसरे से प्यार करते करते एक दूसरे के साथ कुशाल जन्दगी बिता रही है नहीं आपको बता दी कि इनके पती पेशे से एक स्विमर है जो अपने इसी टालेंट के चलते करी मेडल इंडिया के लिए लेकर आचुके है सीरल में रनबीर कोली का किरदान निभा रहे अभिनेता कृष्णा कॉल की लाइफ पार्टनर के बारे में बात करे तो इन्होंने अभी तक शादी नहीं की है ये अभी सिंगल है और इन्हें अपनी जन्दगी में इनके हमसफर की तलाश है सीरल में प्राची का किरदान निभाने वाली अभिनेतरी मुगदा चापेकर ने रवीश दिसाई से साल 2016 में शादी की थी जो कि एक लव मैरिज थी जुसके बाद से ही दोनों एक दूसरे के साथ काफी खुशी से जिन्दगी गुजार रही है आपको बता दे कि इनके पती पेशे से एक आक्टर है जिन्होंने सतरंगी ससराल जैसे कर टीवी शोज में काम किया है सीरल में अभिशेक के मुख्य किर्दार में नजरा रही अभिनेता शबीर आलुवालिया ने साल 2011 में कार्ची काल से शादी की थी जिनके साथ आज ये बेहत खुश है और आज उनके दो बच्चे भी हैं जिनके साथ ये दोनों एक खुशाल जिन्दगी बिता रही है आपको बता दे कि इनकी पतनी भी पेशे से एक एक्ट्फरिस रह चुकी है जिन्होंने मायका और भावी जैसे टीवी शोज में काम किया है पर शादी के बाद से ही वो बतौर हाउज वाइफ अपना घर संभान रही है इस लिस्ट में आखरी नमबर पर नाम आता है अभिनेतरी श्रीती जा का जो कि सीरिल में प्रग्या का किरदान निभा रही है लेके नगर बात करें इनके रियल लाइफ पार्टनर की तो इन्होंने शादी तो नहीं की है पर इनके रिलेशनशिप की खबरे कुनाल करन पूरतेशी से एक अक्टर है जिन्होंने ना बोले तुम ना मैंने कुछ कहां जो ऐसे टीवी शोव में काम किया है तो दोस्तों आपको कैसा लगा इन सितारों के रियल लाइफ पार्टनर से रूबरू होकर हमें अपनी राए कमेंट करके ज़रूर बताएं साथ ही टीवी स जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें